मेरे प्यारे देश्वास्यों, हमारे यहां कहा गया है, विद्या धनम, सर्वधनम, प्रधानम, अर्था कोई अगर विद्या का दान कर रहा है, तो वो समाज हित में सबसे बड़ा काम कर रहा है, सिक्षा के खेत्र में जलाया गया एक छोटा सा दीपक भी पूरे समाज को रोसन कर सकता है, मुझे यह देखकर बहुत खोशी होती हैं कि आज देश भर में ऐसे कई प्रयास किये जा रहे हैं, यूपी की राजधानी लखनव से 70-80 किलोमेटर दूर हरदोई का एक गाउ है, बांसा, मुझे इस गाउं के जतिन ललित सींचे के बारे में जानकारी मिली हैं, जो सिक्षा की अलग जगाने में जूटे हैं, जतिन जी ने दो साल पहले यहां Community Library and Resource Center शुरू किया था, उनके इस सेंटर में हिंदी और अंग्रेजी साहित्य, कम्प्यूटर, लॉग और कई सरकारी परिक्षाओं की तयारियों से जुड़ी 3000 से अधिक किताबे मुझूद है, इस लाइबेरी में बच्चों की पसंद का अभी पुरा ख्याल रखा गया है, यहां मौझूद कॉमिस की किताबे हो यह फिर एजुकेशनल टॉइश, बच्चों को खूब भार हैं, छोटे बच्चे खेल खेल में यहां नई नई चीजें सिखने आते हैं, पढ़ाई आफ्लाइन हो यह फिर आउनलाइन, करीब 40 वोल के तकरिबन 80 विद्यारती इस लाइबरेरी में पढ़ने आते हैं, साथियों जारखन के संजय कश्यप जी भी गरीब बच्चों के सपनों को नई उडाने दे रहे हैं, अपने विद्यारती जीवन में संजय जी को अच्छी पुस्तकों की कमी का सामना करना पड़ा था, ऐस में उन्होंने ठान लिया कि किताबों की कमी से वे अपने ख्षेतर के बच्चों का भविश अंतकारमाई नहीं होने देंगे, अपने इस मीशन की वज़र से आज वो जारखन के कई जिलों में बच्चों के लिए लाइबरेरी में बन गए हैं, संजय जी ने जब अपनी नो नौकरी के दावरान उनका जहां भी ट्रांस्फर होता था, वहां वे गरीब और आदिवासी बच्चों की पढ़ाई के लिए लाइबरेरी खोलने के मिशन में जुट जाते हैं, ऐसा करते हुए उन्होंने जारखन के कई जिलों में बच्चों के लिए लाइबरेरी खोल द जी, ऐसे अनेक प्रयासों के लिए मैं उनकी विशेश्ट से रहना करता हूँ